इस वीडियो में हम जानेंगे उस ब्रस को ठीक कैसे करें जो आयल पेंट से शुक कर खराब हो चुका है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सागरपा और मेरे यूटूब चेनल पर आपका स्वागत है दोस्तों अक्सर हमारा थोड़ा सा लापरवाही और मजबूरी के कारण हमारा ब्रस खराब हो जाता है लापरवाही यहां कि हम उसे अच्छी तरह से धोते नहीं और मजबूरी यह कि हमारे पास तारपिन आयल खतम हो जाता है ऐसे इस सिती में हमारा राइटिंग ब्रस खराब हो जाता है देखे दोस्तों यहाँ पर मेरा पास एक ब्रस है जिस पर मैं उंगलिया फेर रहा हूँ तो मुझे पता चल रहा है कि इसके बाल सूप कर हाड हो चुके है यह सौप्ट नहीं लग रहा है और आप देखी सकते हैं कि इस ब्रस के जो बाल है आपस में एक दूसरे से चिपक गए है ऐसे इस सिती में दोस्तों इसे हम जितना भी तारपीन आल से साप करें यह साप नहीं होता और ऐसे ब्रस से राइटिंग करने से क्या नतीजा निकलता है देखें यहां पर मैं लिख रहा हुए तो जो लाइन है वो ठीक से खिंची नहीं जा रही है और इस पर गेपिंग भी चूड़ रहा है इस ब्रस से लिखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है मैं कोसिस करता हूँ इस ब्रस से पॉइंट बनाने का देखिए दोस्तों मैं पॉइंट तो बना रहा हूँ लेकिन जो पॉइंट अच्छे से नी बना रहा है जो इस पर नोग बनाते हैं वो अच्छे से बिल्कुल नहीं आ रहा है इस brush से मजा ही नहीं आ रहा यार तो चलिए जानते हैं कि इस brush को किस आल से साप करें ताकि ये पहले की तरह press हो सके पहले की तरह writing लिख कर दे सके देखे दोस्तों यहाँ पर हैं मेरा जादू का डिबबा नहीं यार मजा कर रहा हूं ये जादू का डिबबा नहीं है ये है एंसी थिनर इसे से हम जो brush को साप करते हैं हमारा पुराना brush इससे अच्छे से साप हो जाता है तो चलिए इसका ढखकन खोलते हैं और डालते हैं brush को डिबबे के अंदर और इसे एक या दो मिनट के लिए बाहर रख देंगे दोस्तो बाहर इसलिए कि अगर इसे हम अंदर ही डाल देते हैं और रख देते हैं तो इसके बाल जो है मुड जाएंगे इसलिए हम इसको बाहर निकाल कर रखेंगे एक मिनट के लिए या या दो मिनट के लिए तो इससे जो है हमारा ब्रस भीग जाएगा और अच्छे सी इस पर जो पेंट है वो निकलने लाए भीग जाएगा और एक बात आपको बता दो कि ये जो NC Thinner है वो उड़ जाता है इसलिए इसका ढख्कन हमेशा बं खरके रखना चाहिए खुला नहीं छोड़ना चाहिए और एक बात आपको और बतादू कि इस NC Thinner का असर इतना है कि बोट पर जो कलर है वो भी निकल जाता है जैसे कि यहाँ पर मैं लिखा हूँ पेंटर तो देखिए यह पेंटर लिखा हूँ वहाँ का जो रेट कलर है वो भी निकल गया है इस ब्रस को रखे थे उस कारण से क्योंकि इस पर NC थिनर लगा हुआ था देखिए दोस्तों मैं ब्रस को अपना इस तरह से साप करता हूँ NC थिनर से एक और ब्रस लेता हूँ उसके पिछे जो लकड़ी की टंडी होती है उसी से हलका हलका दबा कर ही साप करता हूँ आप भी ऐसे कर शकते हैं हाथ से चुने से यह बहुं ठंडा लगता है इसलिए मैं हम इसे तारफिंड आल से धो देते हैं तो वो बहुत अच्छा है अगर नहीं धोते हैं फिर भी कोई दिकत नहीं है यह NC थिनर से यह बहुत अच्छा साप हो जाता है तो चलिए दोस्तों अभी जिस ब्रस को साप के उससे एक बार राइटिंग लिकर देखते हैं इसका नत लोग बनना था वह अच्छे से बन रहा है दोस्तों जब मुझे एंसी तिनर के वारे से पहली बार पता चला था और जब मैंने इसे इस्तिमाल किया था तब मुझे बहुत खुसी हुई थी मतलब मेरा पुराने जितने सारे ब्रस थे वह साफ हो गया थे इसलिए बहुत झाल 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 झाल